बैलकम टू एगजाम विविश्नधू तो दोस्तों जैसा है अपको पता है हमां अपने च annl पर डिसकस कर रहे हैंग्यों प्रैक्टिस सैट की सीरिज्बू से से पहले हमने चार्ट ट्रैक्टी सेट को डिसकस कर लिया है अगर भी तक आपने उन्हें नहीं देखा है तो पहले आप उन्हें जाकर देखिए तभी आपको इसका क्रम पता चलेगा किस प्रकार के पुछेगे हैं तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं start करने से पहले आपको बता देता हूं हमारी टीम के त्वरह ट इसक्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा वहां से भी आप संपर्क कर सकते हो आपकी जो भी क्वियरीज हुई आप बड़ सैप करके पूछ सकते हो इसी के साथ अगर भी तक आप हमारे टेलीग्रम चैनल के साथ नहीं जूड़े हैं तो आप उसके साथ भी जूड़ सकते ह मैठलिशन गुफ्थ, हजारी परसाद्वी वेदी, महाबीर परसाद्वी वेदी या निराला तो यहाँ पर जो सही विगल्फ हो जाएगा 131 का तो वो हो जाएगा विगल्फ सी जो महावीर प्रसाद्वी वेदी थे इन्होंने 1930 में सच्वती पत्रिका का संपादक बाहर संभाला था इस से पहले कौन थे तो ये थे श्याम सुंदर दास अगर ये पूशा जाए सच्वती पत्रिका का प्रकाशन या संपादन कब से शुरू किया गया था तो ये किया गया था 1900 से और जो महावीर प्रसाद्वी वेदी ने कब तक इसका संपादन का बाहर संभाला था तो ये 1920 तक संभाला था और जो महावीर प्रसाद्वी वेदी है इनके द्वारा जो निराला की प्रत्रम कवीता थी कि जुही की कली इसे संपादन करने से सफष्ट इंकार कर दिया था इसका भी ध्यान रखना है आगे देखिए 132 पहार बेगाने नहीं होंगे पुस्तक किसने लिखी हैं तो बताना है ये किसी की पुस्तक है महत्पुन पुस्तक है ये तो ये हो जाएगी शांताकुमार की पह और कई बार ये भी पुछा जाता है लाजो नामक पुष्टक किसकी है तो ये भी शांता कुमार जी की हो जाएगी अगला देखिए 133 प्राचिन हिमालिय पुष्टक के लेखक कौन है तो सही विकल्प क्या होगा यहाँ पर तो ये हो जाएगा विकल्प डी एलपी पांडे एलपी पांडे की पुष्टक हो जाएगी प्राचिन हिमालिय अगला देखिए 134 ललित काब्यम के रचैता कौन थी तो इसका सही विकल्प हो जाएगा कन्नया लाल शर्मा अगला है पहारी बोलियों का व्याकरन तथा शब्दकोष पुष्टक किसने लिखी है महत्पून है और सभी विद्यार्थियों को मुझे लगता है हिमाचल वालों को इसका ध्यान रखना चाहिए इंपॉर्टेंट है कई वाल जनरल से इस प्रकार के प्रशन पुछे जाते हैं और हमें यह पता नहीं होते इसलिए इसको नोट डाउन करके रखिएगा तो 135 का जो सही विखलब हो जाएगा डॉक्टर पदमचंद के द्वारा पहाड़ी बोलियों का व्याकन तथा शब्दकोष पुस्तक लिखी है अगला प्रशन देखिए 136 तो इसमें पूछा गया है निमी लिखित में से कौन हिमाचर परदे से सबंदित एक परसिद फिलम अवी नेता थे तो यहाँ पर सही विखलब हो जाएगा मन्नुहर सिह अगला प्रशन देखिए 137 पहाड़ी गांधी बाबा कांशीराम का जनम स्थान क्या है तो यह हो जाएगा दादा सिवा यहाँ पर दारा सिवा लिखा है दारा सिवा नहीं दादा सिवा हो जाएगा इसी के साथ यहाँ पर दो चार तथी आपको बदा देता हूँ जो पहारी गांधी बाबा कांशीराम थे इन्होंने ये शबत ली थी कि जब तक भारत अजाद नहीं होता है तब तक ये काले बस्तर ही पहनेंगे और इनका सुन कांगरा से है जो डाडा सी बाए ये कांगराम पड़ता है इसका ध्यान रखना है अगला प्रशने 138 शिमना जीले में नाइन होल गुल्फ का मेदान कहां है इंपोर्टेंट प्रशने ये भी तो ये होगा नाल देहरा में नाल देहरा में 9-hole गल्फ का मेदान स्थित है अगला प्रशन है यहां पर 149 किन्नर का क्या अथ होता है तो यह होता है अश्रब मुख वाले लोग अश्रब मुख मतलब घोड़े के मुख वाले लोगों को किन्नर कहा जाता है अगला है 140 हिमाचल की कौन सी भाषा प्राचिन काल में टांकरी लिपी में लिखी जाती थी तो ये लिखी जाती थी चम्बियाली अगला है 141 बैदिक संस्कृति की संग्या निमलिखित में से किस कालखन को दे जाती है तो ये दी जाती है पन्रा सो इस्वी पूरुव से लेकर छे सो इस्वी पूरुव तत सी सही विकल्प हो जाएगा अगला है 143 भगवान विश्णु के दस अवतारों का उल्लेक निमिलखीत में से किस पूरान में हुआ है तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा कुल बेदांक कितने हैं तो यह है छे सी सही विकल्प हो जाएगा एक सो ब्यालिस का अगला है 144 महा भारत की रचना किस ने की थी तो यह की गई थी महारिशी ब्यास के द्वारा जो बी सही विकल्प हो जाएगा महा भालत की रशना महा विशी बियास के द्वारा की गए थी 144 का भी आगे देखे 145 अंगुतर निकाए किस धर्म से स्वंदित ग्रंथ है तो यह होगा बौध धर्म से स्वंदित अगला है 146 तो इसमें पूछा गिया है जैन धर्म के प्रतम तिरंथकर कौन थे तो यहाँ पर 146 का सही बिकल्फ हो जाएगा रिशवदेव अगर पूछा जाए अंतिम कौन थे तो यह थे महाबिर स्वामी इसका भी ध्यान रखना है अंतिम महाबिर स्वामी और पहले रिशवदेव अगला है 47 त्रित्य बौद स्वा या संगती किसके शाषनकाल में आयुजित की गई थी तो यह की गई थी अशोक के समय अगला है 148 चीनी या त्री फाहियान किसके शाषनकाल में भारत आये थी तो यह आये थे चंदरगुप्त दृत्य के समय अगला प्रशन है यहाँ पर 149 सती प्रथा का सरप्रथम प्रमान भारत में कम मिला तो यहाँ पर जो सही विकल्प हो जाएगा तो वो हो जाएगा विकल्प यह 510 इस्वी में सरप्रथम सरी प्रथा का प्रमान भारत में मिला था अगला प्रशन देखिए 140 नागनात रतनावली और प्रियदर्शी का नामक नाटकों की रचना किस ने की है मोस्त इंपॉर्टन प्रशन है अगले प्रिक्षाओं के लिए भी यह तो यह हो जाएगा हर्शवर्दन जो हर्शवर्दन थे कर्नौज के शाषक इनके द्वारा इन नाटकों की रचना भी की गई है ध्यान रखना यह एक शाषक होने के शाषक नाटकार या कब्य प्रेमी भी थे अगला प्रिक्षन देखिए 151 राष्टर कूट बंच की स्थापना किस ने की तो यह की थी दंती दुर्ग के द्वरा यहाँ पर जो बिकल्प ए है बिल्कुश सही हो जाएगा अगला प्रिक्षन ने 152 चंदेल वज़ की राध्धानी कहा थी तो जो चंदेल वज़ की राध्धानी मानी जाती है खजूरा होगी यहाँ पर ए सही बिकल्प हो जाएगा अगला प्रिक्षन देखिए 153 तराइन का प्रत्म युद्ध कब होगा था तो यह हुआ था 191191 में यहाँ पर थोड़ी सी हिस्ट्री में बता देता हूँ आपको तराइन के युद्ध की जो तराइन का युद्ध हुआ था तो यह प्रत्वी राज चोहान और मुहमत गौरी के मद्धिय लड़ा गया था ठीक है जब यह प्रत्म युद्ध हुआ था 1191 में तो प्रत्वी राज चोहान इस युद्ध में गौरी को प्राजित कर देते हैं और उसकी जान बख्ष देते हैं और से छोड़ देते हैं इसके परशात मुहमत गौरी द्वारा से तराइन युद्ध के लिए आता है और फिलिनका तराइन का दुत्य युद्ध होता है जिसमें मुहमत गौरी है प्रत्वी राज चोहान को धोके से प्राजित कर देता है और अपने साथ बंदी मुना कर गजनी ले जाता है और इत्सा मिलता है कि जो द्रायन का द्वित्य यूद्ध है उसमें पृत्वी राचोहान की हार हो जाती है और वे पृत्वी राचोहान को मार देते हैं कुछ इस परकार की हिस्क्री है पर अगर आप ज्यादा इसकी खोजबिन करेंगे तो आपको ज्यादा प्रश्ण देख ले लोह और रकत की नीती को पनाया था अगला प्रश्ण है यहाँ पर 155 महराष्टर में भक्ति आंदोलन के प्रत्म संथ कौन थे मुझे लगता है कि हिंदी साहिते के विद्यार्थिक का इसका उत्तर पता ही हुगा क्यूंकि भक्ति काल हमने पढ़ा है तो उहाँ पर पता चल जाएगा क्या कैसे दिया था तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर 155 का दि जो नामदेव थे इन्हें महराष्टर में भक्ति आंदोलन के प्रत्म संथ या मुख्य संथ माना जाता है जो नामदेव थे इनके द्वारा सगुन और निर्गुन दोनों परकार की रशनाएं लिखी गई है इसका भी दियान रखना है अगर पूछा जाए इनके गुरू का क्या नाम था या गुरूर नहीं कह सकते तो यह कही कहिए इनके जो अराध्य थे उनका क्या नाम था बिठोवा खेचर यह इनके अराध्य का नाम माना जाता है अगला प्रशने 156 कवीर की शिक्षाएं किसमे संग्रहित हैं तो यह संग्रहित होंगी आपकी बीजक में अगर पूछा जाए बीजक का संपादन किसने क्या था धर्मदास के द्वारा कवीर के उत्राधिकारी कौन थे धर्मदास ही थे इसके साथ ही जो पद्वाबत है ये किसका महाकाब्या है और किस भाष्चा में लिखा गया हो और कब लिखा गया है और किस चंद में लिखा गया है ये प्रशन आपके लिए किस ने लिखा है कब लिखा है और किस चंद में लिखा है कुछ एक जो भी तथी आपको पता हो तो अब वश्य बताना अगला प्रशन देखिए 157 महरू निशा किसका बास्विक नाम था तो ये था नूर जहां का अगला है 158 गुरुमुखी लीपी के जनक कौन थी जो गुरु अंगत थे इन्हें गुरुमुखी लीपी का जनक माना जाता है यहां से भी दो-तीन प्रश्य आपको बता देता हूं प्रशन यह है जो सिख संपरदाय है इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी तो जो गुरु नानक थे, इनके द्वरा सिक्सम्परदाय की स्थापना की गई थी, इनके दो शिष्ये भी पूछ जाते हैं, जिसमें पहला है बाला, बाला और दूसरा है मर्दाना, अगर पूछा जाए गुरु नानक के दो शिष्ये थे, उनके क्या क्या नाम है, बाला और दियान रखना है, इसके पर जो अलग महत्पुन प्रशन में ये रहेगा कि जो गुरु गोविंसी है, ये कौन है, तो जो गुरु गोविंसी का हिंदी में भी जो अपना हिंदी साहित है, वहां पर महत्पुन देन है इनकी, जो चनडी चरीतर नामक इनका एक नाटक लिखा बहुत ही महत्पून और अच्छा है कभी आप YouTube में कहीं पर साच करेंगे तो अब विश्य देखना इसको अच्छा है बहुत अच्छा लिखा है और किस भाषा में लिखा है और द्रज भाषा में लिखा गया है इसके पशात यह भी धियान रखना कि जो सिखों के यह 10 सिखों के 10 गुरु प्रचलित हैं पहले हैं गुरु नानिक देव और अंती में गुरु गुविंसी हैं तो यह 10 इनके गुरु माने जाते हैं इसका ध्यान रखना है अगला देखिए 159 प्रेस का मुक्तिदाता कौन सा गवर्नर जेनरल कहलता है तो जो प्रेस का मुक्तिद गांदी ने साबरमति आशनम की स्थापना कब की थे? तो यह की गई थी 1916 में महतमा गांदी के दौरा 1916 में साबरमति आशनम की स्थापना की गई थे आगे है सांज का तारा किसे कहा जाता है तो ये कहा जाता है शुकर को अगर पूछा जाए प्रित्वी की बहन किसे कहा जाता है तो शुकर ही यहाँ पर होगा अगला है 162 प्रित्वी का मानक्स में रेखा किस रेखा को कहा जाता है तो ये होगा जीरो डेगदी देशांतर देखा अगला प्रशन देखिए यहां पर गलफ स्क्रीम किस महासागर से स्वन्दित होगी गलफ स्क्रीम तो यह हो जाएगा आपका अट्लार्टिक महासागर सी सही भी कलब हो जाएगा अगला है 164 बिशव की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो यह हो जाएगा नील नदी आगे है 165 सुर्योदे का देश कौन सा देश कहलाता है 165 का यहां पर सही भी कलफ हो जाएगा जापान भी सही भी कलफ हो जाएगा एक प्रशन यहां से आपके लिए और छोड़ता हूँ जपान को अपनी रचनाओं में बहुत ज़्यादा महत बलिया है तो उसका नाम भी अगर हो सके तो आप बता देना ठीक है चलिए फिर अब अपनी वीडियो का हमसमापन कर लेते हैं आप लोग वीडियो के अंतिक वने रहे इसका धनियावाद पिछली वीडियो में हमने एक प्रेशन का उत्तर गलत दे दिया था वहाँ पर पूछा गया था कि जो आपका बर्तमान काल है इसके कितने उपभेद या भेद हैं तो इसके जो उपभेद या भेद होंगे तो मैंने तीन बता दी थी तो तीन नहीं पांच होंगे किसी सस्क्राइबर ने भी इसका उत्तर दिया था मुझे बहुत अच्छा लगा किसी ने कोई लगता है आपको जहां पर कोई प्रेशन गलत है तो आप हमें बता सकते हों इस तरह से सभी का फाइद होता है माली जी इसके पहशात कोई वीडियो देख रहा हूँ तो इसको अगर गलत उत्तर पता चलेगा तो गलत बात होगी न अगर आप महां पर कोर्यक्शन करवाते हो बहुत अच्छी बात होती है तो आपको कहीं लगता है कि गलत उत्तर दिय गया है मेरे द्वारा तो आपको कर्यक्शन करवाने जाजिए यह जल्दवाज में कई कई बार हो जाता है ठीके ना बहुत सुंदर लगा मुझे जिसने भी यह उत्तर में करवाई थी तो चलिए देख लेते हैं कालों के बारे में थोड़े से यहां पर में आपके लिए त दूसरा है अपूर्ण बर्तमान तीसरा है तत कालीन बर्तमान चौथा है पूर्ण बर्तमान और पांच्वा है संदिग्द बर्तमान इसका आपने दियान रखना है यह महत्पून है इन में से इसके उपभेद भी पूछी जा सकते हैं कि निवन में से कौन सा इसका उपभे दूसरा आसन भूतकाल तीसरा पूर्ण भूतकाल चौथा पूर्ण भूतकाल पूंच्वा संदिग्ध भूतकाल और छटा हेतु हेतुमद भूतकाल जो यह वाला है सबसे महत्पून है यहाँ पर इसे प्रशन बनते हैं इसके बारे में थोड़ा सामय आपको बताऊंगा भी क्या होता है यह तो देखिए यहाँ पर आगया हेतु हेतुमद भूतकाल इससे तात्परी होता है भूतकाल की एक क्रिया दूसरे क्रिया पर आश्रित हो उसे हेतु हेतुमद भूतकाल कहते हैं क्या है दोस्तों जहां भूतकाल की एक क्रिया दूसरे पर आश्रित हो वहाँ हेतू हेतू मद भूतकाल होता है जैसे, यदि बर्षा होती तो फसल अच्छी होती देखिए, यहां पर एक दूसरे पर आश्रित है दूसरा है, यदि डाक्टर समें पर आता तो मरीज नहीं मरता तो ये भी हेतू हेतू मद भूतकाल है तो इसका भी आपने दियान रखना है अगला है काल के दो भेद हैं तो यह भी पूछा जा सकता है कि जो भविष्यत काल है इसके कितने भेद होते हैं तो इसके दो भेद होते हैं कौन-कौन से हैं सामान्य भविष्यत काल संभाब्य भविष्यत काल ये दो इसके भेद होते हैं तो यहां से अब मुझे लगता है आपको पूरा पता चल गया होगा क्या है क्या नहीं इसी के साथ आपको ये भी दियान रखना है अगर आपसे पूछा जाएगा कि जो काल हैं इनके कितने भेद हैं तो काल की आपको याद रखना है तीम भेद हैं कौन-कौन से हैं तो एक तो होगा भूत काल दूसरा हो गया बरतमान काल और तीसरा हो गया भविश्य काल जैसे बोलते हैं पास्ट परजेंट एंड फ्यूचर जिस तरह अंग्रेजी में हैं परकार हिंदी में भी है इस परकार से आपको इसका भी धियान रखना है तो अब मुझे लगता है आपको पूरा यहाँ पर काल से सबंदित तथियों की भी पता चल गये होंगे क्या है कैसे हैं तो ठीक है आप अपनी वीडियो का असमापन कर लेते हैं आप लोग वीडियो के अंतक बने रहें इसका बहुत बधन्यावाद